अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel Zaika Nirala. Zaika Nirala में आज हम बनाने वाले हैं Macroni with fried chicken. तो चलें स्टार्ट करते हैं कि किस तरह से ये रेसिपी बनेगी। सबसे पहले हम चिकन को मसाले लगा लेते हैं। चिकन हमने ली है हाफ़ कप बोनलेस, उसमें मैंने शामिल कर दिया है वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें, थ्री टू फोर ड्रॉप्स हम इसमें शामिल करेंगे सोया सॉस के। हाफ़ टी स्पून वाइट पेपर हम इसमें शामिल करेंगे, वाइट पेपर का पाउडर लिया है, और वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब चिकन को आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि चिकन अच्छे से मैरिनेट हो जाए और उसके बाद हम इसे फ्राई कर लेंगे। चिकन को हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करना है ताकि चिकन अच्छे से गल जाए और इसका अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए। जब चिकन फ्राई हो जाएगी तो उसके बाद हमने लिया है three to four tablespoon cooking oil और उसके बाद मैंने इसमें शामिल कर दिया था हाफ़ कप टोमेटो प्यूरी, नमक, काली मिर्चें पिसी हुई one teaspoon, chilli sauce three to four drops, soya sauce भी थ्री टू फोर ड्रॉप्स डालेंगे और विनेगर भी हम इसमें थ्री टू फोर ड्रॉप्स ही शामिल करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इन तमाम मसालों को और अब हम इसमें शामिल कर देंगे two tablespoon tomato ketchup. अच्छी तरह से इसकी भुनाई करेंगे कि इसमें पानी ना हो। टोमेटो प्यूरी जो हमने डाली थी उसे अच्छी तरह से भून लेना है और उसके बाद मैंने इसमें शामिल कर दिया है हाफ़ कप शिमला मिर्च और हाफ़ कप बंद गोभी। अच्छी तरह से इसे एक मिनट तक पकाएंगे हाई फ्लेम पर और उसके बाद मैंने इसमें शामिल कर दी है फ्राई करी हुई चिकन। बस चिकन और बंद गोभी और शिमला मिर्च डाल के हमने इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, एक मिनट के लिए पकाना है। उसके बाद इसमें हम शामिल कर देंगे बॉईल करे हुए Macroni. Macroni को बॉईल करने का तरीका मैं आप लोग को पहले बहुत बार बता चुकी हूँ। अब हम इसमें शामिल कर देंगे Macroni और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हमारे ये Macroni अब तैयार हैं। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल का आइकॉन होगा उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे एक से दो मिनट तक पकाएंगे ताकि अच्छे से गर्म हो जाए और उसके बाद इसे सर्व कर देंगे। हमारी मज़ेदार सी ये रेसिपी अब तैयार हो चुकी है। आप लोग इसे इफ्तार में बनाइए या ऐसे ही बच्चों को बना के दीजिए। बहुत ही मज़ेदार सी और हर किसी को पसंद आने वाली रेसिपी है। आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।